Hello everyone, class twelfth mathematics में आज हम नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं सारणिक। सो, हम लोग आव्यूह पढ़ चुके हैं और अब सारणिक पढ़ेंगे। तो आव्यूह पढ़ने के बाद आपको पता होगा कि आव्यूह किस तरीके से मैनेज किया जाता है, किस तरीके से उसे लिखा जाता है। तो अभी आपको स्क्रीन पे एक आव्यूह नज़र आ रहा होगा कैपिटल ए, जिसमें एलिमेंट्स दिए हुए हैं विद their address, उनके एड्रेस दिए हुए हैं A one one, A one two, इस तरीके से एलिमेंट्स दे रखे हैं। तो इसमें दिया हुआ है, अगर आप पढ़ेंगे, एन कोटि का प्रत्येक वर्ग आव्यूह ए कैपिटल ए एक संख्या द्वारा संबंधित हो सकता है जिसे उस वर्ग आव्यूह का सारणिक कहते हैं। इस प्रकार सारणिक एक फलन की तरह है जो प्रत्येक वर्ग आव्यूह को एक अद्वितीय संख्या से संबंधित करता है, यानी जो भी आव्यूह होते हैं वो एक संख्या द्वारा संबंधित हो सकता है और वो एक उसको हम उसकी वैल्यू निकाल सकते हैं। तो उसको जो निकालने का तरीका है वो हम सीखेंगे कि आव्यूह और सारणिक में क्या लिटिल बिट डिफरेंस है। तो जो आव्यूह होता है, आव्यूह तो आपके एलिमेंट्स इसमें सब लिखे होते हैं, पूरे दिए होते हैं। अब उस एलिमेंट्स की यहाँ पे संख्या हो सकती है और संख्या की एक वैल्यू, एक निर्धारित, एक निश्चित वैल्यू प्राप्त हो सकती है। जैसे यहाँ पे अब ये डिटरमिनेंट ए लिखा हुआ है, तो अब आप दोनों डायग्राम को, मतलब दोनों सेक्शंस को देखेंगे तो यहाँ पे जो आव्यूह है उसके सिंबलाइज करते हैं, आपको स्क्वायर ब्रैकेट के सेक्शन होते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो इस सेक्शन है इस तरीके से आप ड्रॉ करते हैं आव्यूह के एलिमेंट्स में, जबकि सारणी में केवल दो पैरेलल लाइंस होती हैं, उनके बीच में एलिमेंट्स आ जाते हैं। तो इन्हीं एलिमेंट्स को अगर आप पैरेलल लाइंस के बीच में रख देंगे तो अब ये डिनोट करेंगे सारणिक को, जैसे कि यहाँ पर आपको नजर आ रहा होगा। तो यहाँ पर determinant A, D E T लिखा हुआ है ए से पहले, इसका मतलब होता है डिटर्मिनेंट, सारणिक। शॉर्ट में लिखते हैं D E T A, determinant A, बोलते पूरा है डिटर्मिनेंट ए, सारणिक ए, ए का सारणिक, हिंदी बोलेंगे ए का सारणिक। चूंकि सारणिक केवल वर्ग आव्यूह से ही संबंधित होता है, अतः इसमें पंक्तियों तथा स्तंभों की संख्या समान होती है। जैसे आव्यूह में आप जानते हैं कि two cross three, one cross four, किसी भी ऑर्डर की मैट्रिक्स हो सकती है, लेकिन सारणी में केवल और केवल वर्ग ऑर्डर होता है, यानी two cross two, three cross three, one cross one, four cross four, हमेशा वर्ग में ही होंगे रो और कॉलम। तो ये सारणिक के आप सेकंड एक पॉइंट है पहचानने वाला, सारणिक में हमेशा वर्ग में ही होंगे रो और कॉलम। तो इसमें जैसे एक कोटि का सारणिक की बात की गई है, तो एक कोटि का सारणिक में क्या होगा, सिंगल एक एलिमेंट होगा, इसमें केवल एक सिंगल एलिमेंट होगा जिसका एड्रेस आप ए वन वन कर सकते हैं। इसके बाद हो सकता है द्वितीय कोटि का। द्वितीय कोटि का सारणिक कैसा होगा, जैसे यहाँ पे दिया हुआ है, ये द्वितीय कोटि का सारणिक है, A one one, A one two, A two one, A two two, चार एलिमेंट्स हैं, टू क्रॉस टू का है। तो इसको जब डिटरमिनेंट निकालना होगा, मतलब इसका सारणिक की जो वैल्यू निकालेंगे, तो उसका सिंपल मेथड है, क्रॉस मेथड करते हैं इस तरीके से।
ए वन वन की ए टू टू से मल्टीप्लाई होगी और ए टू वन की ए वन टू से। देख लीजिए ये मल्टीप्लाई हुई है, लेकिन A one one A two two की पहले होगी, उसके बाद माइनस का साइन और फिर ए टू वन और फिर ए वन टू की मल्टीप्लाई। ये बस आपको ध्यान रखना है कि किनकी पहले होगी, पहले इनकी होगी A one one A two two की, फिर उसके बाद इनकी माइनस के बाद। तो ऐसे करते हैं द्वितीय कारणी, द्वितीय सारणी को सॉल्व। फिर अगर आता है आगे तृतीय कोटि के आव्यूह का सारणिक, अब थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स की हम डिटरमिनेंट निकाल लें तो ये थ्री क्रॉस थ्री का एक मैट्रिक्स दे रखा है, इसी का डिटरमिनेंट कर दिया, बस लाइन की जो इनका वे है इनको क्लोज करने का वो चेंज कर दिया। पहले स्क्वायर ब्रैकेट के सेक्शन में थे, अब पैरेलल लाइन्स के बीच में एलिमेंट्स रखे हुए हैं, तो ये डिटरमिनेंट बन जाता है। तो सॉल्व करने के तरीके का एक फॉर्मूला यहाँ पे दे रखा है, नीचे आप देखेंगे जो सबसे नीचे यहाँ पे दे रखे हैं ये ए वन वन ब्रैकेट में A two two A three three minus A three two A two three. अब ये फॉर्मूला थोड़ा सा हो सकता है याद करने में प्रॉब्लम हो, तो इसे फॉर्मूले आप भूल जाएं, एक मेथड है अप्रोच करने का जो तरीका है वो याद रखें। तो उसके ऊपर आते हैं, इसमें हम शुरू करते हैं। जब हम इसमें दो मेथड होते हैं, पंक्ति के अनुदेश प्रसारण करके और, और दूसरा होता है जैसे स्तंभों के अनुदेश करके। तो हम पंक्ति वाला नॉर्मली यूज़ किया जाता है, जो मेथड मैं आपको बता रहा हूँ इसी मेथड से सॉल्व किया जाता है थ्री क्रॉस थ्री के मैट्रिक्स को। तो देखिए इसमें क्या करते हैं, सबसे पहले हम लेंगे ये जो सेक्शन है इसमें लिखा जाएगा minus one to the power, minus one की पावर में आपका ए वन वन का जो एड्रेस है यानी वन प्लस वन आ जाएगा। उसके बाद ए वन वन लिखने के बाद इसके अंदर ये जो मैट्रिक्स है टू क्रॉस टू का एक छोटा जो अंदर होगा, जब ए वन वन लेंगे तो आप इसके सेक्शन में जो साइड में जो पूरा मैट्रिक्स, जब ए वन वन लेंगे तो आप इस टू क्रॉस टू की मैट्रिक्स को सॉल्व कर लेंगे। देखिए यहाँ पे सॉल्व किया हुआ है ए वन वन के साथ, फिर साइन प्लस का आया, उसके बाद फिर माइनस वन लिखेंगे और माइनस वन की पावर में जो सेकंड एलिमेंट होगा ए वन टू उसका एड्रेस आ जाएगा यानी वन प्लस टू, देख लीजिए यहाँ पे जो आ रहा है। उसके बाद जब ए वन टू लेंगे तो इसको छोड़ के बाकी जो दो एलिमेंट बचे हैं ये वाले सेक्शन के और ये सेक्शन के, इनसे जो एक मैट्रिक्स बन जाएगी A two one A three one और ए टू थ्री और ए थ्री थ्री। देखिए जब ए वन टू को ले रहे हैं तो उस समय इसको छोड़ देंगे और इसको छोड़ देंगे और बाकी जो दो सेक्शन बचे हैं उनसे जो मैट्रिक्स बन जाएगी उसको लिख लेंगे यहाँ पे। ऐसे ही ए वन थ्री के साथ करेंगे नेक्स्ट में, जब ए वन थ्री लेंगे तो हम इसको छोड़ देंगे, इधर छोड़ देंगे और ये जो मैट्रिक्स बचेगी इसको यहाँ पे हम लिख लेंगे। यहाँ पे इन्होंने एक मिस्टेक की, यहाँ पर ए वन थ्री यहाँ पर नहीं लिखा है, यहाँ पर बीच में ए वन थ्री भी आएगा मल्टीप्लाई में, जैसे यहाँ पे ए वन टू आया हुआ और इधर ए वन वन आया हुआ है, तो यहाँ पे ए वन थ्री यहाँ पे इन लोगों ने लिखा नहीं है, तो ए वन थ्री यहाँ पे लिखा जाएगा, प्रिंटिंग मिस्टेक है।
तो इस तरीके से पहले सेकंड लाइन ये आएगी। माइनस वन की पावर में क्या चलेगा आपका, जो एलिमेंट का एड्रेस है, जैसे यहाँ पे वन थ्री है तो इस बार पावर होती है वन प्लस थ्री, जो यहाँ पे दिया हुआ भी है, देखिए वन प्लस थ्री पावर में माइनस वन की पावर। यहाँ पे माइनस वन की पावर क्या है वन प्लस टू, क्योंकि वन टू है, और यहाँ माइनस वन की पावर क्या है वन प्लस वन, क्योंकि यहाँ पे ए वन वन है। तो ये चीज़ ध्यान रखिए आप, माइनस वन की पावर क्या लगेंगी और एलिमेंट कौन सा आएगा, उस एलिमेंट के अकॉर्डिंग ही जो टू क्रॉस टू की मैट्रिक्स है वो सेलेक्ट की जाएगी। और उसके बाद आप उन मैट्रिक्स को, जैसे मैंने आपको बताया कि सॉल्व करने का तरीका है, क्रॉस करके इनको क्रॉस कर लीजिए और इनको क्रॉस कर लीजिए, वो क्रॉस करके हमने इसे अंदर ब्रैकेट में लिख लिया है। बाकी जो एलिमेंट बाहर लगा हुआ था ए वन वन वो बाहर बैठा हुआ है, यहाँ ए वन टू था, ए वन टू यहाँ बैठा हुआ है, ए वन थ्री यहाँ पे नहीं था, मैंने बताया होगा वो ए वन थ्री यहाँ पर है। और ये माइनस वन की पावर आप सॉल्व करते रहेंगे तो माइनस वन की power one plus one positive हो जाएगा, माइनस वन की power one plus two negative हो जाएगा क्योंकि पावर क्या हो जाएगी थ्री, और माइनस वन की power one plus three four, यानी पावर कैसी हो जाएगी पॉजिटिव। तो ये आ गया सेक्शन। उसके बाद इसकी आप जो भी यहाँ पे संख्या होंगी उन्हें सॉल्व करते जाएँगे, आपको वैल्यू मिलती चलेगी, तो ईजिली वो सेक्शन आ जाएगा। तो ये मेथड है थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट को सॉल्व करने का। आज एक एग्जांपल देख लेते हैं हम यहाँ पे, जैसे टू क्रॉस टू की मैट्रिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन दिया हुआ है, यहाँ पर दो मैट्रिक्स हैं और दी गई है कि दोनों क्या बराबर हैं, दोनों मैट्रिक्स क्या हैं बराबर हैं, तो कह रहे हैं एक्स का मान ज्ञात कीजिए। जब दोनों मैट्रिक्स बराबर है तो दोनों को सॉल्व कर लेते हैं। जब इस मैट्रिक्स को सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर देखिए क्रॉस करेंगे टू एक्स की एक्स से, तो टू एक्स स्क्वायर, फिर माइनस का साइन लगाएँगे और एट इंटू फाइव कर देंगे तो आ गया फोर्टी। उसके बाद थ्री इंटू सिक्स करेंगे इस साइड तो एटीन आया, फिर माइनस का साइन लगाएँगे, लेकिन यहाँ पे एक ऑलरेडी एक माइनस है तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, और सेवन इंटू टू फोर्टीन आ गया। उसके बाद आगे सॉल्व करेंगे, two x two x square को हमने नहीं छोड़ दिया, माइनस फोर्टी इक्वल के उस तरफ गया, प्लस फोर्टी हो गया और अट्ठारह और चौदह बत्तीस। सॉल्व करते गए two x square equal to seventy two, तो x square equal to thirty six, तो x equal to plus minus six. तो इस तरीके से एक्स का मान आपको यहाँ पे मिल गया है। अब यहाँ पे आप इतना सॉल्व करने के बाद कुछ चीज़ें जो आज हमने स्टडी करी है उनको आप ध्यान रखिए। फिर नेक्स्ट वीडियो में हम आपको कुछ क्वेश्चन और थ्री क्रॉस थ्री से मैट्रिक्स के रिलेटेड सॉल्व करके दिखाएंगे, ताकि आपकी और प्रैक्टिस अच्छी हो जाए। तो अभी के लिए आज के वीडियो में हम इतना ही रखते हैं, फिर मिलते हैं आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।